बैसाक के महिने में जो रात्री भर जल रखा हो मिट्टी के पात्र में अगर आपके पास में घड़ा हो हंडा हो नी हो तो दिया हो दीपक हो कुलड़ हो कोई भी तुमारे पास में जो मिट्टी का पात्र उसमें जल भरना वो जल बैसाक के महिने की किसी भी सुमबार के दिन या किसी प्रदोश के दिन या बैसाक महिने के शिवरात्री के दिन वो मिट्टी के पात्र का जल अपने घर के प्रतेक व्यक्ति का इसपर्ष करा करा उस म कभी जीवन में पीछे पलट कर देखने की जरुवत नहीं पड़ेगी आप उन्याक्र जड़ाएंगे आप भी बना लो एक नियम कि बेसाक महिने की शिवरात्री यह भी संकर भगवान को अपने दिल की बात करते हुए अपने मन की बात करते हुए रोग मुक्ति के लिए, कारसिध्धी के लिए, धन भैबहु संपदा के लिए, समर्द्धी के लिए, मुझे भी जल चड़ा। एक लोटा पानी, शिवजी को, उसमें बेल पत्र डालने के बाद भेड़ ले, उस जल को, या कोई मट्टी का सकोरा हो, बरतन हो, घड़ा हो, कलश हो, उसमें भरा हुआ रखा हो, वो कामे के पत्र में डाल लो, उसको ले जाकर चड़ा। पर एक वर चीज का ज्यांदत में, अगर आसाध्य रोख, जिससे ऐसा रोख हो, जो समाप्त नहीं हो रहा हो, कैंसर, किड़नी, लीवर, या किसी का डालेसिस चल रहा हो, या लीवर कामनी कर रहा हो, या सरीर की कोई हटी जुड़ नहीं रही हो, तो जो जल शिवजी को लो अच्छमन पर लेना, अब और आच्रमन संकर भगद्मान की छोटी बेटि, अशुक सुंदरी के नम से कर और उसका अच्रा, केवल सुक सुंदरी के नम और संकर भगद्मान की सबसे चोटी लड़ की मन में पेडा हो जनम भीते, नंणन मन में जनम शंचा quarter, नं पेंसर के रोग है y competit beef या बुखाट पेट से जुड़ा हुआ सिर से जुड़ा हुआ कंदे से जुड़ा हुआ या लेंटने पहँए-पर रहा कोई विरोग उदर से लेकर शरीर के अंदर नहीं रहागता है और वह बेकार हो तो तो बेसाक का महीना चल रहा है राके देवी जी जी बेसाक का महीना चल रहा है बेसाक के महीने की हुश्वरात्री के दिन दो आड़ वजे से लेकर ज्यारा वजे के बीच में एक नोटा पानी उसमें थोड़ा सा ऑप् है जा उस ख्ल – धोड़ा सा खा, या तो यह रहले तो थेओं के तो आँब के लोटे मीं डाल सो न MON रहे हैं उसमें धुबधो, पल के भरल कंद We vo क्लुइब , फाल मिजügen गी है प्रते महीने शुरात्री के दिन सुबहा आठ वजे से लेकर 11 बीच में संकर भगवान को जल समय कर जाओ बाबा पर विश्वास रखतर चलाना दिले बिले बिले पत्र पानी नहीं मिले तो मिक्ति के पात्र का पानी आपको तथा में मिक्ति के पात्र का ने को समर्पित कर सकते हैं के जल बैसा Remo ниमी में में संकर गसीन समर्पित कर दणे शरी डियरोруго कि प्रमाति हो जाते हैं अ करना है और अगर शीतल जल का दर्शन करना हो तो तो यह उपक्र जब लोग लाइफ दर्शन करते हो वह कल के तो महां कल कर दर्शन करेंगे तो बेसात महीने इसांग महीने में अगर शिवरत्री पड़े और उस शिवरत्री पर एक कलश का पात्र लोटा तामबेका या मिट्टी में रखा हुआ जल पात्र में लेकर एक बेलपत्र का छोटा सा भाग उसमें छुआया हुआ और फिर निवेदन कर रहा हूँ अगर बेलपत्र उस दिन नहीं मिले है तो पात्र लेकर चले जाना मंदिर में मंदिर में संकर जी पे तो बेलपत्र चड़ी होगी ना फिर जल के पात्र में उसको छुँआकर फिर शंकर भगवान को भावो से दिल से जो चाहते हो धन, वैभौ, सम्पदा, सत्ता या रोग से मुक्ती, चाहे उदर से जुड़ी हो, हाँ, एक चीज का ध्यान करना, अगर संपदा के लिए, विवाह के लिए, या विद्या के लिए, या अन्य चीजों के लिए आप शिव जी को जल चड़ा रहे हो, तो उसके जल को उठा कर नहीं लाना है, और अगर रोग के लिए जल चड़ा रहे हो, कि मुझे ये तकलीफ है, घर में ये बेमारी चल रही है, या रोग चल रहा है, या किड़नी का, या लीवर का, या कैंसर का, या ब्रेट पेशर का, तो जो जल तुमने समर्पित कर आउसको लेकर आकर आचमन भी कर रहे हो, कौन से दिन? जम के ब बाब विश्वनात मेरा तरकाल दर्शी कैलाशी अभिनाशी कह रहा है, के पारवती, एक बीला, एक बेल, जो मुझे समर्पित करता है, और समर्पित करने के बाद, उस बेल की मात्वता देखिए, जो बैसाक महिने में बाबा शंकर को जो चड़ाया जाता है, और हजार यग्यका पुन्य फलम प्राप्त कर लेते हैं, मात्रिक फल चड़ाता है, मात्रिक फल चड़ाता है, एक पारवती, संसार का मनुष्य जब मुझे वो बेल पत्तर समर्पित करता है, पारवती, वो फल जो मुझे चड़ता है, फिर में भले नर्वदा के जल से निकला हुआ कंकर शंकर क्यों ना हूँ फिर चाहे में गंगा के जल से निकला हुआ कंकर शंकर क्यों ना हूँ चाहे फिर में यमना के जल से निकला हुआ कंकर शंकर क्यों ना हूँ चाहे में सर्यू के जल से निकला हुआ कंकर शंकर क्यों ना हूँ ये पारवती फिर जो भी शिवलिंग पर वो बेल समर्पित होता है वो बेल उठाकर जीव अपने कारे में ले सकता है ये मा उमा से कर रहा है तो उस बेल की महत्वता जानेंगे अब अपन उस बेल को जानने के लिए 32 इसकन पुराण में चले तो इसकन पुराण में लिखा वो बेल का फल उठा कर रख लिया जाता बेसाक के महिने में उस चड़े हुए बागी क्या आपको बेल का फल खाना हो तो बाग दूसरी पर चड़ा हुआ जो बेल का फल है वो पूरा बेसाक नहीं खाना है बेसाक के बाद में अगला जो महिना आए उस महीने के अंदर उस फल के अंदर का गुर्दा निकाल कर उसको सुखा लीजिए और सुखा कर जिस व्यक्ति को पत्थरी की बिमारी हो और जिस व्यक्ति को पेट में बहुत भोजन पच्टा ही नहीं है पूरा शरीर पाचन किरिया बेकार हो गई उस व्यक्ति को केवल साथ दिन तक शंकर पर चड़ा हुआ वो बेल पत्र प्रदान कर दीजिए पत्थरी भी बाहर और पाचन किरिया भी ठीक जिंदगी भार तकलीफ ने उस बेसाक में उस फल की इतनी महत्वता बाबा भोले नात इसकंद पुरान लिंग पुरान नरवदा पुरान पुरान के अंतरगत श्युमाहा पुरान के अंतरगत बंदन कर दो उसकी मात होता है वो बेल का फल साधरण नहीं हो सकते अब मंदार का जो पुष्प होता है आकड़े का जो फूल होता है सफेद कलर का भी होता है और गुलावी कलर का भी होता है देखा है आप लो का जो गुलावी कलर का पुश्प होता है आप टीवी पे पर देख रहे होंगे एक सफेद देख रहे होंगे एक मंदार का गुलावी फूल नीला कलर का फूल देख रहे होंगे जो नीला कलर का जो पुश्प होता है गुलावी कलर का जो आकड़े का फूल होता है प्रयास करन जब किसी विशम परिष्थिती में फस गए विशम परिष्थिती जब आपको लग रहा है कि मुझे बहुत भए लग रहा है कुछ बुरा होने वाला आपको लग रहा है आज मेरी उल्टी आँख बहुत फढ़क रही है कुछ गरबढ होने वाला आपको लग रहा मेरी सीधी आँख खड़करी कुछ गरबढ होने वाला तब केवल वो नीला जो गुलावी पुष्ट है मंदार का उसको कहीं से लाकर शिवाले में अशुक सुंदरी वाली जगा पर इस परश करकर शिवलिंग पर आप चड़ा दीजिए आपकी विशम परिष्थिती कैसी भी होगे वो रस्ता बना कर बाहर बिकल जाएगे आपको फसन नहीं है परिशान नहीं मंदार आप सफेद आंकड़े का पुष्परवी भगवान शिव को समर्पित होकर जैसे बेले के फल का गुर्दा बेल का जो फल होता है बेल पत्री का फल उसका जैसे गुर्दा उसके अंदर का जो भाग होता है बेल का गुर्दा उसको अगनी में जला कर उसकी भस्म तयार करकर छान कर जब जब आपकी यहां विद्वान ब्रहमन शिव जी का अभिशेक कराते हैं पूजन कराते हैं तो उसमें लिखते हैं पूजन के साहित्य में बेल पत्री धतूरा दुरवा ये उसमें नीचे लिखेंगे भस्म लिखते की नहीं लिखते हैं लिखते हैं ना भी भाग आप अगर शिव को समर्पित कर रहे हो तो ये जान लें कि शंकर मनमांचित फल परदान कर रहे हैं शिव फल परदान कर रहे हैं महाराज बेल पत्री के ब्रक्ष के नीचे बेट कर हात में एक बेल पत्र का पत्ता रख कर आप पंचाक्छर मंत्र नमस्षिवाय ओम नमस्षिवाय या शिरी शिवाय नमस्तुब्यम या महामर्त्यूंजे मंत्र का इस्मर्ण कर रहे हो पर डंडी का भाग अपनी ओर बेल पत्र की बीच वाली पत्ती का भाग बीच वाली उंगली की हो रख कर अगर आप इस्मर्ण कर रहे हैं और अपनी काम ना करकर बेल पत्री के ब्रक्ष के नीचे बेट कर उस पत्ते को सम्मुख रख कर बाबा से विनय करकर एकान्त में उस बेल पत्री के व्रक्ष की च्छाओं में बेल पत्री के व्रक्ष की च्छाओं आप कामना करकर उस पत्ते को शंकर भगवान के उपर समर्पित कर रहे हैं तो ये जान कर रखें कि पारवती और शिव का मिलन करवा रहे हैं और अपनी मनवांचित फल कामना पूर्ण करवा रहा है क्योंकि शिव और पारवती का जब मिलन होता है शंकर पारवती जब एक दूसरे के सम्मुख में होते हैं शिव और पारवती जब एक दूसरे के सामने अपने बच्चों के कारण एक दूसरे के सम्मुख में आते हैं तो उनके चेहरे पर प्रसनता का भावा आ जाए फल, मनवान्चित फल की कामना आब जिस कामना के लिए कर रहर है विबा के लिए नोकरी के लिए सरवीस के लिए वेपार के लिए रोग मुक्ति के लिए आप जिस कामना से कर दो जो व्यक्ति पत ब्रश्ट हो जाए है जैसे मदिरा के नशे में पढ़ गया कहीं जुए में पढ़ गया कहीं मान सहार में पढ़ गया कहीं वैसन में पढ़ गया कहीं गलत काम में अगर कोई जा रहा है तो स्रम्भेश्वर महादेव के नाम से काली तिल भगवान शिव को समर्पित करी जाती है महाराजा काली तिल को वापिस उठा कर ले आते हैं उसी काली तिल को जो मदिरा का नशा करने वाला होता है या जो गलत वैसन में डूबा हुआ होता है उसको वो सुभा के समय अगर नहीं खाता तो भोजन के साथ उसको दिया गए शरम भेश्वर महादेव एक बेलपत्री का भी बहुत अच्छा प्रयोग है शरम भेश्वर महादेव का मदिरा पीने वालों के लिए मानसहर वैसन में जुए में पेश्यवर्ती में परनारी में गलत जगहा पर जो डूबे रहते हैं उनके लिए पहले की कथा में उसका भढ़नन किया है बेलपत्री का शरम भेश्वर महादेव एक बार सब बोलेंगे कौन से महादेव शरम भेश्वर महादेव फिर जम के बोल लो एक बाद श्रम भेश्वर महादेव जब हमारे घर में पुरोध बढ़ता है या कोई गलत कारे में जाने लगता है तो श्रम भेश्वर महादेव का हमें शर्णागती लेना चाहिए श्रमबेश्वर महादेव का पूजन करना चालू कर देना चाहिए कई लोग कहते है मारा जी श्रमबेश्वर महादेव का मंदिर का मिलेगा हम का पूजन करने जाए कई नहीं जाना तुमारे घर के पास में जो संकर जी का मंदिर है वहीं जाओ उसी देवाले में, उसी मंदिर में जाओ, श्रमवेश्वर महादेव के नाम से जल चड़ाना प्रारम करेंगे, वो जल जो गलत संगत में पड़ा हुआ है, उसका आचमन कराना प्रारम करेंगे, अपने आप उसकी दीरे दीरे बुद्धी सुधरना प्रारम बो हो जाएगी, ऐसा श्रम्भेश्वर महादेवका है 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 गर के छोटे बच्चों को भी बोलो बड़ों को भी बोलो अगर पैंसर का रोग है या केड़नी या लीवर या बुखार पेट से जुड़ा हुआ सिर से जुड़ा हुआ या घुटने से जुड़ा हुआ या रीड की हटी में कहीं पानी ढ़रा गया हुआ या कमर जुक रही हो कोई भी रोग उदर से लेकर शरीद के अंदर नहीं रहा रहा है और वो बेकार हो रहा है तो बेसास का महीना चल रहा है प्राके देवी जी बेसास का महीना चल रहा है तो बेसाती जो श्राक्री है इस श्राक्री के दिन, सुबहाँ आड़ वजे के लिए ग्यारा वजे के भीच में एक लोटा पानी उसमें थोड़ा सा बेल का प्थल मिल जाए उस खलका थोड़ा सा खाल या तो बेल का फलका अगर चलका मिल जा तो उसमें पानी बर कर तांबे के लोटे में डाल जो या बेल का फल नी मिले तो बेल पत्री को लेके उसमें डुबो दो और डुबो के बेल पत्री को बहान निकाल दो वो पान भवान संसर को शिवरात्री क दिन वैसात महीने की जो शुरत्री है वैसात के महीने में प्रते महीने शुरत्री के दिन सुबहा आठ वजे से लेकर 11 वजे के पीस में संकर भगवान को अपना रोग और भिमारी को जल समाति कर दो जाएं अगर बेल पत्री का पानी मिले तो मिक्टी के पात्र का पानी आपको तधाने का है मिक्टी के पात्र का पानी वो भी शंकर भगवान को समर्पित कर सकते जल बेसाक के महीने में शंकर भगवान को समर्पित कर देने से शरीर के रोग समाति हो जाते हैं वो रोग पिक्टा नहीं शीतल जल का दर्शन करना हो तो कभी महंकाले श्वर अभी आप लोग लाइट दर्शन करते हो महंकाल के तो महंकाल के दर्शन करेंगे तो बेसाक मही मिट्टी के महांका र्जाती उपर दिया जाते हैं, कभी आप चकलेश्वar महादेव पर पांच मिट्टी गढडे शिवजी के उपर दिया जाते हैं। वहाँ पर मिट्टी का घड़ा शिव जी के उपड़ दिया जाता है तो जो उस जल को समरपित करता है वो रोग से जनतों हो जाता है वड़ी बिमारी में घिरतना नहीं बैसाद के महिमें में सत्तु जरूत और सत्तु चाइना से नहीं आएगा इंडिया में बने बने श्रीमम्हा पुरान की कता करती है कि शंकर वगवान के शिवलिंग से लेकर जलाधारी में कुछ सिथान ऐसे हैं वहां पर हमारा मातर कुस्टर्श करकर अपने दिल की बात के देने परवी कारिस्टर हो जाता है तुम जल चड़ाव मत चड़ाव तुम बेल पत्र चड़ाव मत चड़ाव तुम तरतुरा चड़ाव मत चड़ाव पर दिल से अगर तुम उसका प्ल मी लेगा सत्तू बाहरों महीने खाऊ मत खाऊ कौन समय भाई बेसाग के महीने में सत्तू जदू ज़ुद खाऊ और सत्तू चाहिना से नहीं आएगा इंडिया में बने और बना भारत में ही मरने का सेतालिसवा दिन जब मरेंगे तब गरुण कुराण बचेगी पेले सुन लो और जिसके पास में गरुण कुराण नहीं हो तो पंडिजी से मंगवा कर फिर पढ़के देख लें मरने के सेतालिसवे दिन पोटी सेवन डेज सेतालिसवे दिन किस चीज का दान तुम्हारे सामने आता है मरने के सेतालिसवे दिन दस दिन तक तो जिवातमा घर के टरी परे थी मरने के बच बच बारवे के दिन चली जाती है उसके बाद में जब सेतालिसवे दिन जिवातमा को क्या दान करा जाता है व्यक्तिने क्या प्याम करा होता है कि उसको नरक नहीं भोगना पड़ता बेतरणी नहीं भोगना पड़ती तो सीधे बेतरणी से पार उतर जाता है वो किस चीज का दान है तो कहा शिव महा पुरान में करुन पुरान में कि वो सत्तू का दान है जो बेसास नहीने में करा जाता है सक्स्तू का दान तीन चीज़ों से मिलकर बनता है जो गोलते जाव दिल गयों चना ये तीन चीज़ों से मिलकर बनता है इसमें जो बारिक-बारिक कन होते हैं जितने जितने तीन चीज़ों से मिले हुए बारिक-बारिक कन होते हैं ये जब दान किया जाता है सक्तू का तब य ठीद्ध रत्नाँ उजन्स या दाए मैं ने भी तो यह पुछा गिस-किस क्या बनता है वे वे नहीं भी तूपने में भी थोड़ी नहीं आपके बन गया लेसाइक में बनता थोगा पहले गौँके लोग पीरत परने जाते थे गाओं का लोग की रखत करने जाता था जब जो युद्ध करने जाता है, ठक जाता है, बहुत ठकान हो जाती है, जब उससे देखा जाता है, तो सेनिक का जो कमंडर होता है, वो सक्तू मंगवाता है, और किलास में खोल खोल कर पुरी सेना को पिलवाता, फिर युद्ध में उतार देता है, फिर युद्ध में उतार देता है सजाफ कि थिए तो तुमारा क्या गिन्ने में भगबान कृष्ण के हांत में पठ्टी बंदी थी तो अन्हें भी रुक्मनिकोगिन्ना को दिया कर गें उन्हे सिर्फिक डॉक्मनिति प्री नी उस संत भ 5799 जे लिए नो हजार 9999 मजे ढूपति को तुमने जो सत्तु दान कर रहा था, तुमने जो सत्तु खाया था, तुमने जो सत्तु भगवान को दिया था, तुमने जो सत्तु भगवान को दिया था, तुमने जो सत्तु खाया था, तुमने जो सत्तु भगवान को दिया था, तुमने जो सत्तु खाया था, तुमने जो सत् कि इस चांगु नए एक लोट जल भरा उसमें ठोड़ा सथिन जल गालर तर्थ के बेटी प्रट्री को लिएप आधा जल मुझे देती है जब आधा जल मुझे देती है तो मुझे बड़ा गुस्टा आ था है तोकि ये पुच्चे और बुढ़े हैं यह दोनों एक समान हैं बच्चों को थोड़ा सवी उसकी समागरी में से उसकी च्वाइस की चीज में से तोड़के अगर दूसरे को दे दिया तो पच्चा यू फेकेगा वो जाके और मुझ फूला के बेढ़ जाके निखंग निखंग हर दूसरे साओा बला ओinis झांन वाल सक साब कर दोड़ा कि कहा राएद हैं आप पर बाला हैं उसका धन